नमस्कार, टर्निंग पॉइंट देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। चुनावी माहौल के बीच में एक खबर ऐसी आई है जिसने राजनीतिक पारा हाई कर दिया है। विपक्षी गठबंधन को एक के बाद एक झटका तो पहले ही लग रहा है, लेकिन इस बार पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री mamata banerjee को जोरदार झटका लगा, क्योंकि जो खबर सामने आ रही है उसमें mamata banerjee और उनके भतीजे के बीच में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, जिसकी वजह से mamata banerjee और उनके भतीजे के समर्थक अब आपस में जुबानी जंग शुरू कर चुके हैं। पश्चिम बंगाल में सियासी उठापटक शुरू हो चुकी है। क्या है पूरा मामला और कैसे mamata banerjee और उनके भतीजे के बीच में एक बार फिर से दीवार बनती हुई नजर आ रही है, आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं।
पश्चिम बंगाल में फिर सियासी उठापटक, चुनाव के रिजल्ट से पहले बदले समीकरण, mamata banerjee और भतीजे के बीच अनबन, क्या फिर से आई ममता और अभिषेक में दरार?
पश्चिम बंगाल में mamata banerjee और भतीजे के बीच में एक बार फिर दरार की खबरों ने सुर्खियां बटोर ली है। एक तरफ तो विपक्षी गठबंधन में खुद को पीएम का मजबूत दावेदार mamata banerjee बनाती है, लेकिन विपक्षी पार्टियों का खेल पूरी तरह से बिगड़ चुका है। ऐसे में mamata banerjee के पास अब कोई रास्ता नहीं बचा हुआ है, लेकिन mamata banerjee का खेल अब उनके अपने ही बिगाड़ने की तैयारी कर रहे हैं। mamata banerjee पूरे साम्राज्य को खुद ही चलाना चाहती है और इसी बात को लेकर mamata banerjee और उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी के समर्थकों में जंग छिड़ गई है, जिसका असर mamata banerjee और अभिषेक बनर्जी के रिश्तों पर भी पड़ने की बात कही जा रही है। दरअसल पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी पार्टी टीएमसी में नए और पुराने नेताओं में जुबानी जंग छिड़ गई है। ये जुबानी जंग उम्र को लेकर हो रही है। दरअसल टीएमसी नेता kunal ghosh ने हाल ही में पार्टी में नेताओं के चुनाव लड़ने की उम्र सीमा तय न होने पर सवाल उठाए थे और कहा था कि कई पुराने नेता जब तक जीवित रहेंगे तब तक पार्टी में बने रहेंगे। यानी kunal ghosh के बयान से साफ तौर पर पता चलता है कि उनका कहना है कि नेताओं की रिटायरमेंट का भी एक वक्त होना चाहिए, वरना फिर नए नेताओं को मौका ही नहीं मिलेगा और हमेशा वही कुर्सी पर बैठे रहेंगे। इसीलिए एक उम्र की लिमिट तय होनी चाहिए जिससे आने वाले लोगों को भी मौका मिले। kunal ghosh के इस बयान के बाद पार्टी के वरिष्ठ नेता और सांसद saugata roy ने कहा कि पार्टी में उम्र कोई बाधा नहीं है और वरिष्ठ नेताओं की भूमिका क्या होगी इसका फैसला सिर्फ mamata banerjee करेंगे। saugata roy ने कहा कि कौन चुनाव लड़ेगा और किसकी क्या पद मिलेगा इसका फैसला mamata banerjee करेंगी। वो हमारी सुप्रीमो नेता हैं और पार्टी में सबसे बड़ी अथॉरिटी रहेगी। एक तरफ तो mamata banerjee के नेतृत्व पर सवाल उठने वाले हैं, तो वहीं दूसरी तरफ mamata banerjee का फेवर करने वाले उनका कहना है कि पार्टी में जो कुछ भी होगा उसका फैसला mamata banerjee ही लेंगी। अब सोचने वाली बात यह है कि जब mamata banerjee को ही सब फैसले लेने हैं तो क्या वो अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने एक उम्र सीमा तय करेगी? दरअसल saugata roy ने कहा है कि अभिषेक बनर्जी एक चर्चित युवा नेता है, लेकिन अभी भी mamata banerjee के नाम पर ही पार्टी को वोट मिलता है। saugata roy ने कहा कि टीएमसी में पिछहत्तर साल तक ही चुनाव लड़ने जैसा कोई नियम नहीं है। टीएमसी का हाल ही में नेताजी इंडोर स्टेडियम में सम्मेलन हुआ था। सम्मेलन के दौरान स्टेडियम के मुख्य गेट पर भी अभिषेक बनर्जी की तस्वीर नदारद थी, जिसे लेकर भी खूब चर्चा हुई। इस मामले पर saugata roy ने कहा कि ये जरूरी नहीं है कि जहां mamata banerjee की तस्वीर हो वहां सब जगह अभिषेक बनर्जी की भी फोटो हो। युवा नेताओं को पार्टी में मौका देने के सवाल पर saugata roy ने कहा कि mamata banerjee ने पार्टी में युवा नेताओं को काफी मौके दिए हैं और किसको क्या जिम्मेदारी देनी है ये mamata banerjee ही तय करती है। हम सिर्फ उनके सैनिक हैं। mamata banerjee खुद को पीएम पद का दावेदार बताती हैं, तो क्या वो खुद ही नेताओं के रिटायरमेंट को लेकर कोई बयान देंगी या फिर कुछ नियम बनाएंगी? ये बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की जा सकती। इसी वजह से mamata banerjee के समर्थकों और अभिषेक बनर्जी के समर्थकों के बीच में जुबानी जंग चल रही है।
क्या है विवाद की जड़?
इस विवाद में टीएमसी के भीतर चल रही खींचतान का भी खुलासा हो गया है। बता दें कि इस विवाद को mamata banerjee के पार्टी पर अपना प्रभाव बनाने रखने और अभिषेक बनर्जी के ताकतवर नेता के तौर पर उभरने के तौर पर भी देखा जा रहा है। दरअसल टीएमसी के वरिष्ठ नेताओं को mamata banerjee का समर्थक माना जाता है, वहीं पार्टी के युवा नेताओं पर अभिषेक बनर्जी का प्रभाव माना जाता है। यही वजह है कि पुराने और नए नेताओं के बीच छिड़ी जुबानी जंग को बड़े बदलाव की आहट के तौर पर भी देखा जा रहा है। हालांकि पार्टी के नेता ऐसी खबरों को सिरे से खारिज करते हैं और कहते हैं कि टीएमसी के लिए mamata banerjee और अभिषेक बनर्जी दोनों ही जरूरी है।
mamata banerjee और अभिषेक के बीच बढ़ती दूरियां।
तेईस नवंबर को पार्टी के बहुत ही अहम कार्यक्रम से अभिषेक गायब थे। तब पार्टी के एक नेता ने कहा था कि कार्यक्रम में कम से कम उनकी एक तस्वीर होनी चाहिए थी। एक नेता ने कहा था कि कार्यक्रम जल्दबाजी में आयोजित किया गया। तो क्या इन बयानों और घटनाओं से पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं होने का संकेत मिलता है? वैसे अभिषेक बनर्जी को लेकर कहा जाता है कि वो टीएमसी में mamata banerjee के बाद नंबर दो के नेता हैं, यानी एक तरफ से उन्हें ही उत्तराधिकारी माना जाता है। ऐसे में कहा जा सकता है कि जब mamata banerjee के बाद अभिषेक ही कार्यभार संभालने वाले हो सकते हैं तो किसी तरह की दरार के कयास क्यों?
पार्टी में भले ही नेतृत्व को लेकर स्थिति साफ है, लेकिन पुराने नेताओं और नए नेताओं के बीच मतभेद पार्टी में कामकाज और निर्णय लेने को लेकर रहे हैं, चाहे पार्टी की रणनीति को लेकर हो या फिर जिम्मेदारी देने को लेकर। कई बार मतभेद की खबरें सामने आती रही हैं। कहा जाता है कि घोटाले के दागी मंत्रियों पर रुख को लेकर भी ऐसे मतभेद दिखते रहते हैं। इसी बीच अब पार्टी में हलचल को लेकर तब से कयास लगाए जा रहे हैं जब कुछ दिन पहले टीएमसी का एक प्रमुख कार्यक्रम हुआ था। तेईस नवंबर को हुए उस कार्यक्रम में पार्टी महासचिव अभिषेक बनर्जी की अनुपस्थिति को लेकर पार्टी में हलचल के संकेत मिलते साफ तौर पर दिखाई दिए। कोलकाता के नेताजी इंडोर स्टेडियम में हुए उस कार्यक्रम में पार्टी अध्यक्ष और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee ने पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित किया था। तभी अभिषेक वहां नजर नहीं आए थे। हालांकि वो हाथ जोड़कर सभा का अभिवादन करने के लिए स्टेडियम में एक बड़ी सी स्क्रीन पर थोड़ी देर के लिए वर्चुअल दिखे थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि पार्टी महासचिव दो हज़ार सोलह में लगी आग की चोट से जुड़ी समस्याओं के कारण कार्यक्रम में नहीं आए हैं। यहां तक तो सब कुछ ठीक था, लेकिन उन इसके बाद जो बयानबाजी शुरू हुई उसको लेकर कई तरह के कयास लगने लगे थे। kunal ghosh को अभिषेक का करीबी माना जाता है, इसीलिए उनके बयान भी काफी ज्यादा अहम माने जाते हैं। अभी हाल ही में kunal ghosh ने कहा था कि पुराने और नए के बीच कोई झगड़ा नहीं है। ये अभिषेक बनर्जी के खिलाफ mamata banerjee के बारे में नहीं है। दोनों एक टीम है, पार्टी को इन दोनों की जरूरत है। हालांकि मुझे लगता है कि अभिषेक बनर्जी के बिना तृणमूल का कोई भी बड़ा कार्यक्रम नहीं हो सकता। उनकी तस्वीर कार्यक्रम में होनी चाहिए थी। kunal ghosh के इस बयान ने सियासी गलियारों में हलचल पैदा कर दी थी और कई तरह के सवालों को भी जन्म दे दिया। दरअसल निकाय चुनाव से पहले उम्मीदवारों की सूची को लेकर दरार बढ़ गई थी। दो उम्मीदवारों की सूची जारी होने के बाद झगड़ा सामने आया। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में पार्टी के भाजपा से हारने के बाद अभिषेक के समर्थन से I P A C T M C की चुनावी रणनीति में शामिल हो गई। ये भी कहा जाता है कि कथित स्कूल नौकरियों घोटाले में गिरफ्तारी के नौ दिनों के भीतर वरिष्ठ नेता और तत्कालीन मंत्री पार्थ चटर्जी को राज्य मंत्रिमंडल से हटाने और पार्टी के पदों से वंचित करने के पार्टी के फौरन एक्शन के पीछे अभिषेक का ही हाथ था और इस सबके पीछे एक वजह सत्ता संघर्ष को भी बताया जाता है। अब देखना होगा कि क्या पश्चिम बंगाल में किसी तरह का उलटफेर देखने को मिलता है या फिर नहीं। टर्निंग पॉइंट में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा, हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।